प्यारे बच्चों, नमस्कार। मेरा नाम लूनेश कुमार वर्मा है। मैं शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपेरी जिला रायपुर में व्याख्याता के रूप में पदस्थ हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम अध्ययन करने जा रहे हैं कक्षा सातवीं विषय हिंदी का। हम आज अध्ययन करेंगे पाठ तेरह का। पाठ का शीर्षक है सुभाष चंद्र बोस का पत्र। प्यारे बच्चों, नेताजी के नाम से प्रसिद्ध भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के ओजस्वी सेनानी सुभाष चंद्र बोस ने यह पत्र, जिसके विषय में आज हम अध्ययन करने जा रहे हैं, जिसको पढ़ने जा रहे हैं, वह पत्र केसरी पत्रिका के संपादक श्री एन सी केलकर के नाम बर्मा के मांडले जेल से लिखा। प्यारे बच्चों, एक छोटा सा प्रश्न प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस को किस नाम से जाना जाता है? सुभाष चंद्र बोस को नेताजी के नाम से जाना जाता है। प्यारे बच्चों, इसी के साथ एक छोटा सा प्रश्न और, क्योंकि आप भारत के जो स्वतंत्रता सेनानी हैं, जो क्रांतिकारी हैं, इनके विषय में भली भांति जानते हैं, उनके विभिन्न नारों से भी आप परिचित हैं, तो वैसे ही सुभाष चंद्र से संबंधित जो नारा है उसके विषय में मैं आपसे प्रश्न करना चाह रहा हूं। सुभाष चंद्र बोस का प्रसिद्ध नारा क्या था? सुभाष चंद्र बोस का प्रसिद्ध नारा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। ये सुभाष चंद्र बोस का प्रसिद्ध नारा था। यह पाठ हम जो पढ़ रहे हैं, सुभाष चंद्र बोस का पत्र। सुभाष चंद्र ने एनसी केलकर को पत्र लिखा, इसके विषय में हम जानकारियां प्राप्त की, लेकिन यह एक जिज्ञासा भी यहां जानना चाहिए हमें, क्या कि एनसी केलकर कौन थे? एनसी केलकर तत्कालीन विदर्भ के कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे। बाद में वे स्वराज्य दल में सम्मिलित हो गए थे। लोकमान्य तिलक के निधन के पश्चात केसरी पत्रिका का संपादन श्री केलकर ने ही संभाला था। तो बोस को जब बरहमपुर जेल से मांडले जेल स्थानांतरित किया गया था, तो उस जेल में पहुंचने के बाद उनकी स्मृति में यह बात कौंधी कि महान क्रांतिकारी और कांग्रेस, इसके दो दल थे। देखिए, क्रांति की बात कर रहे हैं, भारत की स्वतंत्रता संग्राम की बात कर रहे हैं, तो इसमें जब भारत का स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था, उसमें जो सेनानी थे उन वे दो दल में बटे हुए थे, एक था नरम दल और एक था गरम दल। तो कांग्रेस के जो गरम दल के नेता, उनका नाम था लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक।
तो बाल गंगाधर तिलक ने अपने कारावास के अधिकांश भाग बेहद हतोत्साहित कर देने वाले इसी परिवेश में व्यतीत किए थे। सुभाष चंद्र बोस को बरहमपुर जेल से किस जेल के लिए स्थानांतरण का आदेश मिला था? यह प्रश्न पूछा जा सकता है। क्या होगा उत्तर? सुभाष चंद्र बोस को बरहमपुर से मांडले जेल के लिए स्थानांतरण का आदेश मिला था। कारावास के छह वर्ष लोकमान्य ने अत्यंत शारीरिक और मानसिक यंत्रणा में बिताए। फिर भी उस त्रासद स्थिति में गीता भाष्य जैसी ग्रंथ की रचना की। ध्यान दीजिएगा, यहां पर दो शब्द आए हैं, शारीरिक और मानसिक। ये शब्द कैसे बनते हैं, इसके विषय में चर्चा करना आवश्यक है। जानना चाहिए हमें कि शब्दों का निर्माण कैसे होता है। शारीरिक शब्द बनता है शरीर धन इक से। इसी तरह से मानसिक कहते हैं, मनस धन इक मानसिक। इसी प्रकार के और भी अन्य अन्य शब्द बनते हैं। कौन कौन से शब्द बनेंगे, आइए उन्हें भी एक बार देखते हैं। धर्म धन इक धार्मिक, नीति धन इक नैतिक, समाज धन इक सामाजिक, अर्थ धन इक आर्थिक। देखिए, इक प्रत्यय जोड़कर हम किस तरह से बहुत से शब्दों को नए रूप में बना रहे हैं, अर्थात हम प्रत्ययों को जोड़कर नए नए शब्दों की रचना कर सकते हैं। और ध्यान दीजिएगा, यहां पर हमने इक प्रत्यय जोड़ा है और जब इक प्रत्यय का योग किया जाता है तब क्या होता है, इसके विषय में जानकारियां प्राप्त करते हैं। इक प्रत्यय के योग से पूर्व पद के आदि वर्ण अर्थात प्रथम वर्ण में भी परिवर्तन होता है। कैसे? जैसे हमने कहा समाज धन एक सामाजिक, स से सा हो गया, समाज धन एक सामाजिक हो गया। ऐसे ही हम कहते हैं नीति धन एक नैतिक बन गया। तो एक प्रत्यय के योग से शब्द के आदि अर्थात प्रारंभिक वर्ण जो है, प्रथम वर्ण है, इसमें भी परिवर्तन होता है। मांडले जेल जीवन के बारे में बोस के शब्द हैं, मैंने भगवान को धन्यवाद दिया कि मांडले में अपनी मातृभूमि और स्वदेश से बलात् अनुपस्थिति के बावजूद मुझे पवित्र स्मृतियां राहत और प्रेरणा देंगी। अन्य जेलों की तरह यह भी एक ऐसा तीर्थ स्थल है जहां भारत के एक महान सपूत लगातार छह वर्षों तक रहे।
स्वदेश, स्वदेश का तात्पर्य होता है अपना देश। और स्मृति, स्मृति कहते हैं याद। तो पत्र में सुभाष चंद्र बोस ने क्या लिखा, आइए सुभाष चंद्र बोस के पत्र का अवलोकन करते हैं। प्रिय श्री केलकर, देखिए पत्र जैसे हम लिखते हैं तो पत्र की एक प्रारूप होता है। पत्र का जो प्रारूप है उसी प्रारूप में हमें पत्र लिखना होता है। आप सभी जानते हैं पत्रों के विषय में, पत्र दो प्रकार के होते हैं मुख्य रूप से, एक होता है औपचारिक पत्र और दूसरा होता है अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र तब लिखा जाता है जब हम पत्र व्यवहार किसी कार्यालय से करते हैं, लेकिन जब हमें पत्र व्यवहार किसी व्यक्ति से करना हो तो यह पत्र जो है वह अनौपचारिक पत्र की श्रेणी में आता है। तो सुभाष चंद्र बोस ने केलकर जी को पत्र लिखा, ये अनौपचारिक पत्र इसलिए प्रिय करके लिखा गया। प्रिय श्री केलकर, मैं पिछले कुछ महीनों से आपको पत्र लिखने की सोच रहा था, जिसका कारण केवल यह रहा है कि आप तक ऐसी जानकारी पहुंचा दूं जिसमें आपको दिलचस्पी होगी। मैं नहीं जानता कि आपको मालूम है या नहीं कि मैं यहां गत जनवरी से कारावास में हूं। देखिए, पहले जब क्रांतिकारी क्रांति करते थे तो उन्हें तत्कालीन शासन जो अंग्रेजों का था वे उन्हें पकड़कर किसी भी जेल में डाल दिया करते थे और इसकी सूचना तक अन्य क्रांतिकारियों को या अन्य नेताओं को नहीं हो पाती थी। तो ऐसा ही सुभाष चंद्र बोस के साथ भी हुआ, जिसको वे इस पत्र के माध्यम से श्री केलकर जी को बता रहे हैं। अभी हमने ये जो गद्यांश देखा इसमें कुछ कठिन शब्द हैं, जैसे देखिए दिलचस्पी, दिलचस्पी का तात्पर्य होता है रुचि। कारावास कहते हैं जेल या हवालात। जब बरहमपुर जेल अर्थात बंगाल से मुझे मांडले जेल के लिए स्थानांतरण का आदेश मिला था, तब मुझे यह स्मरण नहीं आया था कि लोकमान्य तिलक ने कारावास काल का अधिकांश भाग मांडले जेल में ही गुजारा था। देखिए यहां पर शब्द आया है काल। काल जो है अनेकार्थी शब्द है। काल का तात्पर्य होता है समय, मृत्यु, खंड। लेकिन प्रश्न यह उठता है कि अनेकार्थी शब्द किसे कहते हैं? हम शब्दार्थ के विषय में जानते हैं, पर्यायवाची के विषय में जानते हैं, विलोम शब्द के बारे में जानते हैं, ये अनेकार्थी शब्द किसे कहेंगे?
अनेकार्थी शब्द ऐसे शब्द जिसके अनेक अर्थ होते हैं, वे अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं। जैसे अभी हमने देखा एक शब्द काल। काल का तात्पर्य हमने, मैंने बताया अभी, समय, मृत्यु अथवा खंड। ऐसे ही और भी अन्य अनेकार्थी शब्द हैं, जैसे अंग। अंग मतलब होता है अवयव, भाग या हिस्सा। अंक, अंक का तात्पर्य होता है संख्या या गोद। इस चहार दीवारी में यहाँ के बहुत ही हतोत्साहित कर देने वाले परिवेश में स्वर्गीय लोकमान्य ने अपने सुप्रसिद्ध गीता भाष्य ग्रंथ का प्रणयन किया था, जिसने मेरी नम्र राय में उन्हें शंकर और रामानुज जैसे प्रकांड भाष्यकारों की श्रेणी में स्थापित कर दिया है। लोकमान्य तिलक ने मांडले जेल में रहते हुए ही गीता भाष्य की रचना की थी। तो गीता भाष्य का प्रणयन जो है लोकमान्य ने मांडले जेल में किया था। यहां पर शब्द आया है प्रणयन। प्रणयन का तात्पर्य होता है रचना। एक प्रश्न उठता है, शंकर और रामानुज कौन थे? देखिए, जिनको शंकर कहा गया है इन्हें शंकराचार्य के नाम से भी जाना जाता है। शंकराचार्य और रामानुज भारत के प्रसिद्ध दार्शनिक थे। उन्होंने अपने अपने ग्रंथों में ब्रह्म, जगत, जीव आदि दार्शनिक तत्वों पर अपने अपने विचार प्रकट किए हैं और वेदों का भाष्य लिखा है। भाष्य कहते हैं टीका या व्याख्या को। जेल के जिस वार्ड में लोकमान्य रहते थे वह आज तक सुरक्षित है। आप देख रहे हैं, यद्यपि उसमें फेरबदल किया गया है और उसे बड़ा बनाया गया है। फेरबदल का मतलब होता है बदलाव या परिवर्तन या उसका परिवर्धन रूप, जैसे टूट फूट गया तो उसको सुधार लिया गया, इस तरह। हमारे अपने जेल के वार्ड की तरह वह लकड़ी के तख्तों से बना है, जिसमें गर्मी में लू और धूप से, वर्षा में पानी से, शीत ऋतु में सर्दी से तथा सभी ऋतुओं में धूल भरी हवाओं से बचाव नहीं हो पाता था। अर्थात वह जेल का वार्ड ऐसा था जिसमें गर्मी में खूब धूप पड़ती थी, लू चलता है, जो गरम-गरम हवाएं चलती हैं, वो सारा वातावरण वहां मिलता था। और वैसे ही जब वर्षा के समय आता था तो चूंकि ऊपर छत था कि नहीं था, संभवतः छत नहीं रहा होगा, इस कारण से वर्षा में वहां से पानी भी पड़ता था।
और ऐसे ही सर्दी के समय में, शीत ऋतु में सर्दी का वातावरण, जो ठंड का वातावरण है, ये सभी वातावरण से उस वार्ड में रहने वाले जितने कैदी हुआ हुआ करते थे, उन कैदियों को ऐसे वातावरण का सामना करना पड़ता था। एक प्रश्न आता है, सुभाष चंद्र बोस मांडले जेल के वातावरण को हतोत्साहित कर देने वाला क्यों मानते हैं? सुभाष चंद्र बोस मांडले जेल के वातावरण को हतोत्साहित कर देने वाला इसलिए मानते हैं क्योंकि वहां जेल का वार्ड लकड़ी के तत्वों से बना है, जिसमें गर्मी में लू और धूप से, वर्षा में पानी से, शीत ऋतु में सर्दी से तथा सभी ऋतुओं में धूल भरी हवाओं से बचाव नहीं हो पाता था। इसलिए ऐसे वातावरण को सुभाष चंद्र बोस ने हतोत्साहित कर देने वाला माना है। सुभाष चंद्र बोस पत्र में आगे कहते हैं, मेरे यहां पहुंचने के कुछ ही क्षण बाद, कहां पहुंचने के बाद? मांडले जेल, बिल्कुल सही। मेरे यहां पहुंचने के कुछ ही क्षण बाद मुझे उस वार्ड का परिचय दिया गया। किस वार्ड का परिचय दिया गया? जिस वार्ड में लोकमान्य तिलक को रखा गया था। मुझे यह बात अच्छी नहीं लग रही थी कि मुझे भारत से, अब भारत का नक्शा देख रहे हैं, कि मुझे भारत से निष्कासित कर दिया गया था। निष्कासित कर दिया गया था मतलब निकाल दिया गया था, देश निकाला की सजा दे दी गई थी। इसीलिए तो मांडले जेल कहाँ है? वो बर्मा में है। भारत से पृथक बर्मा दूसरा देश है, उस देश में सुभाष चंद्र बोस को रखा गया था, अर्थात इन्हें देश निकाला की सजा दी गई थी। लेकिन मैं भगवान को धन्यवाद दिया कि मैं मांडले में अपनी मातृभूमि और स्वदेश से बलात् अनुपस्थिति के बावजूद मुझे पवित्र स्मृतियां राहत और प्रेरणा देंगी। स्वदेश, स्वदेश का तात्पर्य होता है अपना देश। देखिए, स्वदेश का विलोम क्या होगा? स्वदेश का विलोम होता है परदेश। परदेश का मतलब, परदेश का तात्पर्य होता है दूसरों का देश या विदेश। अन्य जेलों की तरह यह भी एक ऐसा तीर्थ स्थल है जहां भारत का एक महानतम सपूत, चित्र में आप देख रहे हैं लोकमान्य तिलक जी, वे लगातार छह वर्ष तक वहां रहे थे। देखिए, गुणवाचक विशेषण जो हैं इनका तुलना बोधक रूप कैसे बनता है। अभी हमने एक शब्द देखा महान का, महा, महान, महानतर, महानतम। ऐसे ही अधिक, अधिकतर, अधिकतम। ऐसे ही सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतम। हम जानते हैं कि लोकमान्य ने कारावास में छह वर्ष बिताए, लेकिन मुझे विश्वास है कि बहुत कम लोगों को यह पता होगा कि उस अवधि में उन्हें किस हद तक शारीरिक और मानसिक यंत्रणाओं से गुजरना पड़ा था। अवधि, यह जो शब्द है, ऐसे ही देखिए, अवधि, अवधि, ये क्या है? श्रुति समभिन्नार्थक शब्द है। प्रश्न उठता है, श्रुति समभिन्नार्थक शब्द किसे कहेंगे? ऐसे शब्द जो सुनने में एक से लगते हैं लेकिन उनमें मामूली सा अंतर होता है और उनके अर्थ में काफी अंतर होता है। यहां पर जो अवधि शब्द आया है इसका तात्पर्य होता है अवधि। अवधि का मतलब होता है समय या काल। और अवधि ये जब हम कहते हैं यह एक बोली का नाम है और यही अवधि बोली है जिसमें तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना की है। वे यहां अर्थात मांडले जेल में एकदम अकेले रहे और उन्हें कोई बौद्धिक स्तर का साथी नहीं मिला। सुभाष चंद्र बोस कहते हैं, मुझे विश्वास है कि उन्हें किसी अन्य बंदी से मिलने जुलने नहीं दिया जाता था। उनको सांत्वना देने वाली एकमात्र वस्तु किताबें थीं और वे एक कमरे में एकदम एकाकी रहते थे। यहां रहते हुए उन्हें दो या तीन भेंटों से अधिक का मौका नहीं दिया गया और ये भेंटें भी पुलिस और जेल अधिकारियों की उपस्थिति में हुई होंगी, जिससे वे अर्थात लोकमान्य तिलक कभी भी खुलकर और हार्दिकता से बात नहीं कर पाए होंगे। भेंट कहते हैं, भेंट का तात्पर्य होता है मुलाकात। देखिए, जब कोई कैदी जब जेल में होता है तो उन्हें उनके जो परिचित होते हैं उनसे भेंट या मुलाकात करने का अवसर दिया जाता है। लेकिन सुभाष चंद्र बोस अपने पत्र के माध्यम से यह बताते हैं कि लोकमान्य तिलक को मांडले जेल में रहते हुए भेंट का अवसर अर्थात किसी परिचित से मिलने का अवसर नहीं दिया गया। प्यारे बच्चों, अभी हमने सुभाष चंद्र बोस का पत्र इस पाठ के जितने अंशों को पढ़ा है, जितने अंशों का अध्ययन किया है, आइए उसके आधार पर मैं कुछ गृह कार्य के प्रश्न आपको देना चाहूंगा। आप ये प्रश्न नोट करें, आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है। नेताजी ने केलकर को पत्र क्यों लिखा? दूसरा प्रश्न लिखेंगे, लोकमान्य ने अपने जीवन का छह वर्ष कहां और क्यों गुजारा? अगला प्रश्न लिखेंगे, सुभाष चंद्र बोस ने भगवान को धन्यवाद क्यों दिया? चौथा प्रश्न लिखें, सुभाष चंद्र बोस ने जेलों को तीर्थस्थल क्यों कहा है? पांचवा और अंतिम प्रश्न लिखेंगे, लोकमान्य को कारावास में सांत्वना देने वाली वस्तु क्या थी? प्यारे बच्चों, निश्चित रूप से आप इन प्रश्नों को हल करेंगे और अपने विषय शिक्षक से अपनी कॉपी का परीक्षण कराएंगे। चलिए, इन्हीं भावनाओं के साथ नमस्कार।